स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल money hub पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को atc coin को Atlantis exchange से कैसे withdraw करना है वो मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। हालांकि मैं किसी को भी सजेस्ट नहीं करूँगा अभी कि आप लोग यहाँ से atc coin को withdraw करो, क्योंकि atc coin को withdraw करने पर अभी कोई भी प्रॉफिट नहीं है। एंड ऑफ द वीडियो मैं आप लोगों को कैलकुलेशन करके भी दिखाऊंगा कि कैसे प्रॉफिट नहीं है। हालांकि बहुत सारे लोग आप में से कमेंट कर रहे थे कि सर कम से कम withdraw कैसे करना है उसका प्रोसेस तो बता दीजिए, तो इसलिए इस वीडियो में मैं आप लोगों को प्रोसेस बता देता हूँ कैसे withdraw करना है। बाकी मैं कैलकुलेशन करके भी दिखा दूंगा कि withdraw क्यों नहीं करना चाहिए अभी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, इसमें कंजूसी मत कीजिएगा। और जितने भी नए लोग आ रहे हैं चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ये भी बिल्कुल फ्री है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी अपडेट मिलती रहेंगी और भी बहुत सारी यहाँ पर क्रिप्टो करेंसीज़ की एयर ड्रॉप्स वगैरह की जानकारी आप लोगों को मिलती रहती है, जहाँ से आप लोग प्रॉफिट बना सकते हो। साथ ही टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है मैंने। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को Atlantis exchange को ओपन कर लेना है, चाहे आपके पास Atlantis exchange का ऐप है या फिर ऐप नहीं है तो भी आप इसे वेबसाइट में भी ओपन कर सकते हैं, दोनों जगह आपको withdraw मिल जाएगा। अब सबसे पहले और ज़रूरी चीज़ जो है वो ये कि Atlantis exchange में आपके पास withdraw फ़ी होना चाहिए। यहाँ से आप withdraw करना चाहते हैं तो कुछ withdraw फ़ी भी कटता है, तो वो withdraw फ़ी आपके पास यहाँ पर ही होना चाहिए। यदि नहीं है तो आपको यहाँ पे सबसे पहले withdraw फ़ी को डिपॉजिट करना होता है, उसके बाद ही आप यहाँ से withdraw कर सकते हो। तो withdraw फ़ी के तौर पर यहाँ पर बी एन बी चार्ज कटता है, तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर बी एन बी को डिपॉजिट करना होगा। किसी भी एक्सचेंज से आप इस यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, चाहे आप बाइनेंस से करें या फिर ट्रस्ट वॉलेट से करें, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को बी एन बी पहले डिपॉजिट करना होगा। जितना भी withdraw फ़ी कटता है उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा। जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को अपडेट मिल चुका है कि एक बार में आप लोग 4000 atc coin को withdraw कर सकते हो, तो बेशक कर सकते हो, लेकिन 4000 atc coin को withdraw करने के लिए आप लोगों को लगभग 0.2 बी एन बी यहाँ पर ही withdraw फ़ी लग रहा है। तो 0.2 बी एन बी सबसे पहले आप लोगों को यहाँ डिपॉजिट करना होगा। और मैं बता दूँ कि यदि आप लोग 0.2 बी एन बी ही यहाँ पर डिपॉजिट करोगे तो वहाँ से जैसे कि आप बाइनेंस से करते हो, बाइनेंस से 0.2 यहाँ ट्रांसफ़र करोगे तो कुछ चार्ज कट जाएगा और आपको यहाँ पर 0.2 भी नहीं मिल पाएगा। तो 0.2 से कुछ ज़्यादा ही का आप लोगों को डिपॉजिट करना होगा ताकि यहाँ पर एग्जैक्ट 0.2 आप लोगों को मिल जाए। ठीक है, ये आप समझ गए। और डिपॉजिट कैसे करना है ये भी आप जानना चाहते हो तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, उसको आप लोग देख लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो चलिए, जैसे ही आप यहाँ से डिपॉजिट कर लेते हो withdraw फ़ी, उसके बाद क्या करना है वो प्रोसेस मैं बता देता हूँ। Withdraw करने के लिए आप लोग वॉलेट पर आ जाइए। वॉलेट वाले सेक्शन में, वॉलेट में आने के बाद यहाँ पर एटलांटिस कॉइन दिख रहा है, एटीसी, इसको सेलेक्ट कीजिए और इसको स्क्रॉल कीजिए राइट की तरफ और यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा withdraw का। Withdraw पर आप लोगों को सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक कर लेने के बाद इस तरह का पेज आप लोगों के सामने लोड होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सेलेक्ट क्रिप्टो करेंसी के तौर पर एटीसी सेलेक्ट है, सेलेक्ट नेटवर्क आपको देख लेना है, सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं है।
वैसे तो यहाँ ऑलरेडी सब कुछ बाय डिफ़ॉल्ट सेट रहता है, फिर भी एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर withdraw का एड्रेस मांग रहा है और withdraw अमाउंट मांग रहा है। तो यहाँ पर withdraw का एड्रेस हम लोग कहाँ से लाएंगे? हम लोगों को वहाँ से withdraw एड्रेस लाना है जिस एक्सचेंज में हम लोग withdraw लेना चाहते हैं। जैसे कि यदि आप लोग ट्रस्ट वॉलेट में लेना चाहते हैं या फिर आप hotbit एक्सचेंज पर लेना चाहते हैं या पुकोइन एक्सचेंज पर लेना चाहते हैं तो उस एक्सचेंज पर आपको जाना है, वहाँ से एड्रेस लेकर के आना है। तो अभी हम चल जाते हैं hotbit एक्सचेंज पर, क्योंकि hotbit एक्सचेंज पर अभी withdraw हम लेने वाले हैं। तो hotbit एक्सचेंज को यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। ओपन कर लेने के बाद आप लोगों के सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है आप लोगों को। यहाँ पर नीचे की तरफ आप लोगों को फंड का सेक्शन देखने को मिल रहा है, फंड पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। फंड पर क्लिक कर देने के बाद आप लोगों के सामने यहाँ पर डिपॉजिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, डिपॉजिट पर क्लिक कर देना है। डिपॉजिट पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर ही आप लोगों को ऊपर की तरफ सर्च कर लेना है ATC। ATC को जैसे आप सर्च करोगे, सर्च कर लेने के बाद ATC पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर लेने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर के आ जाएगा, जहां पर नीचे की तरफ आप लोगों को बारकोड देखने को मिल रहा है और साथ ही यहाँ पर इनका जो डिपॉजिट एड्रेस है वो भी देखने को मिल रहा है। तो इस एड्रेस को आप लोग कॉपी कर लीजिए। कॉपी कर लेने के बाद वापस से आ जाना है आप लोगों को Atlantis exchange में और यहाँ पर जो आप लोगों को इंटर withdraw एड्रेस दिख रहा है यहाँ पर आपको उसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट कर लेने के बाद नीचे जो अमाउंट दिख रहा है वो अमाउंट भी यहाँ पर इंटर करना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं withdraw एड्रेस को पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट कर लेने के बाद यहाँ पर withdraw अमाउंट जो है वो देखने को मिल रहा है, कितना यहाँ से आप लोग ATC withdraw करना चाहते हैं। तो 4000 का यहाँ पर ऑप्शन दिया है, तो क्यों ना पूरा 4000 यहाँ से ATC को इनको withdraw किया जाए। तो 4000 ATC यहाँ एंटर कर लेने के बाद आप लोग नीचे की तरफ देख सकते हो withdraw फ़ी जो है वो zero point two zero B N B यहाँ पर लग रहा है, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था। अब सिंपली यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही यदि आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन करके रखा है तो आपके ईमेल एड्रेस पर एक कोड आ जाएगा, उस कोड को कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद नेक्स्ट पेज पर इंटर कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर इसको पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे आपका जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुली यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, withdraw जो है वो सक्सेसफुल दिखा देगा। और ये आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग withdraw हिस्ट्री का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। withdraw हिस्ट्री पर आप लोग जा कर के इसको चेक कर सकते हो कि आपका जो स्टेटस है वो सक्सेस हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। इसके अलावा आप लोग इसको hotbit एक्सचेंज पर भी आकर के चेक कर सकते हो और जैसे ही ये सक्सेसफुली हो जाएगा आपको मेल आ जाएगा Atlantis exchange की तरफ से और साथ ही hotbit एक्सचेंज की तरफ से भी आपको मेल आ जाएगा कि ये जो withdraw है ये सक्सेसफुली हो चुका है। चलिए अब ये तो पता चल गया कि withdraw कैसे करना है, लेकिन अब ये जान लेते हैं कि withdraw यहाँ से क्यों नहीं करना है अभी, जबकि हमें तो यहाँ withdraw मिल रहा है, फिर आप क्यों नहीं करने के लिए कह रहे हो। तो यहाँ पर जान लीजिए इसको क्या फंडा है। यहाँ पर ATC coin का प्राइस सबसे पहले Atlantis exchange में देखते हैं तो zero point zero five dollar है। अब इसी प्राइस को यदि हम लोग hotbit एक्सचेंज पर जाकर के देखते हैं तो zero point zero zero three nine dollar है।
और Atlantis exchange से withdraw करने के लिए फ़ीस कितना देना पड़ रहा है? Zero point two B N B. तो सबसे पहले zero point two B N B को हम लोग इंडियन रुपीज़ में देख लेते हैं कि होता कितना है। तो यहाँ से zero point two B N B को यदि हम लोग सर्च करते हैं तो आप लोग देख सकते हो पाँच हज़ार चार सौ इकसठ रुपये अभी आप लोगों को देना पड़ेगा यदि आप लोग चार हज़ार ATC coin को withdraw करते हो। चलिए ठीक है, हमने पाँच हज़ार चार सौ इकसठ रुपये यहाँ पर Atlantis exchange में डिपॉजिट कर लिया withdraw फ़ी के तौर पर बी एन बी के रूप में। अब हम लोग जब इसको hotbit एक्सचेंज पर लेकर के आते हैं तो zero point zero zero three nine dollar पर हम लोग को सेल करना है चार हज़ार ATC coin को। तो थोड़ा सा कैलकुलेटर ओपन करते हैं यहाँ पर और आप लोगों को दिखाते हैं। हमारे पास hotbit एक्सचेंज पर आ गए हैं चार हज़ार ATC coin और यहाँ पर प्राइस चल रहा है zero point zero zero three nine dollar पर, ज़ीरो ज़ीरो थ्री नाइन डॉलर पर ये प्राइस चल रहा है। तो यहाँ पर अमाउंट कितना बन रहा है, सेल करने के बाद हमें कितना मिल रहा है, fifteen point six dollar. Fifteen point six dollar को यदि इंडियन रुपीज़ में यहाँ पर देखा जाए, एटी करके ही देखते हैं तो बारह सौ अड़तालीस रुपये आपको मिलेगा। आपको मिलेगा बारह सौ अड़तालीस रुपये और आपने वहाँ पर ही withdraw फ़ी दिया है पाँच हज़ार प्लस। तो आपको क्या फ़ायदा हुआ? कुछ भी नहीं, यहाँ पर तो नुकसान हो रहा है। पाँच हज़ार आप दे रहे हो withdraw करने के लिए और आपको यहाँ पर सेल करने के बाद बारह सौ अड़तालीस रुपये मिल रहे हैं। लगभग लगभग साढ़े तीन हज़ार रुपये से प्लस आप लोगों को यहाँ पर नुकसान हो रहा है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी withdraw करने का कोई भी प्रॉफिट नहीं है, यहाँ पर नुकसान है। जब तक ATC coin का प्राइस Atlantis exchange में और दूसरे एक्सचेंजों में सेम नहीं हो जाता है तब तक यहाँ से withdraw करने का कोई भी प्रॉफिट नहीं है। withdraw तो कर सकते हो, फिर नुकसान में क्यों ही withdraw करना। नुकसान के लिए तो हम लोग withdraw नहीं कर रहे हैं, हम लोग प्रॉफिट कमाने के लिए withdraw कर रहे हैं। जब नुकसान हो रहा है तो फिर withdraw क्यों करना है अभी? इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जब तक ATC coin या फिर acoin या फिर aBTC coin का प्राइस Atlantis exchange में और दूसरे कॉइन में सेम नहीं हो जाता है तब तक यहाँ से withdraw नहीं करना है। या फिर दूसरे एक्सचेंजों में Atlantis exchange के जो कॉइन्स है उसकी प्राइस ज़्यादा हो जाती है तब हम लोगों को यहाँ से withdraw करना है। या फिर दूसरा ऑप्शन है Atlantis exchange में withdraw फ़ी जो है वो बहुत कम कर दिया जाए, नेग्लिजिबल किया जाए, तब जा कर के हम लोग को withdraw करना है। तो जब withdraw करना होगा मैं अपडेट दे दूंगा, इसलिए आप लोगों को अभी पेशेंस रखना है। बाकी मैंने तरीका बता दिया है, लेकिन मैं सजेस्ट किसी को भी नहीं करूंगा। I hope आप लोगों का जो भी डाउट था वो क्लियर हो चुका है। फिर भी यदि कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप लोग कमेंट कर सकते हो। बाकी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ। तब तक रखिएगा अपना ख्याल, टेक केयर।